इस वीडियो में जो हम डीएफबी पोकाल का बहुत बड़ा फाइनल मैच कवर करने वाले हैं वो रहेगा Freiburg versus RB Leipzig के बीच। मैच का वेन्यू होगा न्यूट्रल बर्लिन, किक ऑफ होगा रात में 11:30 पीएम पे। तो दोस्तों बात करें डीएफबी पोकाल की, तो ये जो डीएफबी पोकाल होता है ये जर्मनी का सबसे बड़ा कप कंपटीशन होता है। जैसे स्पेन में कोपा डेल रे होता है और यहाँ पे इंग्लिश प्रीमियर लीग का जो होता है इंग्लैंड में वो होता है एफए कप, वैसे ही यहाँ पे डीएफबी पोकाल होता है। और यहाँ पे जो दो क्लब्स फाइनल में पहुंचे हैं, एक है आरबी लेप्जिग जो कि one of the top club माना जाता है जर्मन बुंदेसलीगा में alongside Bayern Munich and Dortmund. दूसरा है फ्राइबर्ग जो कि जर्मन बुंदेसलीगा का मिड टेबल का क्लब है। और बात करें इन दोनों क्लब की, जो अभी अभी सीजन इनका ओवर हुआ है उसमें आरबी लेप्जिग ने ठीक ठाक सा परफॉर्मेंस किया, फोर्थ पोजीशन में इनकी फिनिशिंग रही, ऑल्दो ये इससे ज़्यादा अच्छा कर सकते थे बट स्टिल फोर्थ एक अच्छा स्पॉट है। लेकिन फ्राइबर्ग ने ना इस सीजन पिछले कई सीजन के कंपैरिजन में बहुत ज़्यादा अच्छा किया है और इन्होंने सीजन सिक्स्थ पोजीशन में फिनिश किया, यानी कि ये टीम जनरली मिड टेबल में रहती है एट्थ से ट्वेल्थ के बीच में, लेकिन ये वाला सीजन फ्राइबर्ग का भी बहुत ज़्यादा अच्छा गया है। तो दो मेरे अकॉर्डिंग तो इवनली मैच टीम के अगेंस्ट टीम का ये मैच होने वाला है। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि ये टीम्स यहाँ फाइनल तक कैसे पहुंची। इस टूर्नामेंट के राउंड ऑफ 16 में आरबी लेप्जिग ने हांसा रोस्टोक नाम के क्लब को टू नील से हराया। क्वार्टर फाइनल में इन्होंने हैनोवर 96 को फोर नील से हराया और फिर सेमीफाइनल में इन्होंने अच्छी यूनियन बर्लिन साइड को 2-1 से हराया और ये तीन विक्ट्रीज के साथ आरबी लेप्जिग यहाँ पे पहुंची है। जबकि फ्राइबर्ग ने हॉफेनहाइम को 4-1 से हराया, 2-1 से बोकम को हराया और सेमीफाइनल में इन्होंने हैमबर्गर को 3-1 के मार्जिन से हरा के ये टीम ने यहाँ पे जगह बनाई है। तो दोनों ने ठीक ठाक से अपोनेंट फेस किया है, ऐसा नहीं कहूँगा मैं बहुत ज़्यादा क्वालिटी वाले अपोनेंट फेस करें, बट स्टिल ठीक ठाक परफॉर्मेंस करके फाइनल में अपनी जगह बना ली है। इस सीजन इन दोनों क्लब्स के बीच दो मैच हुए हैं और दोनों ड्रॉज रहे हैं 1-1 के। पहला मैच फ्राइबर्ग के घर में हुआ था, 1-1 ड्रॉ रहा था। दूसरा मैच लेप्जिग के घर में हुआ, 1-1 ड्रॉ रहा है। इस मैच में भी कहीं ना कहीं थोड़े बहुत चांसेस जरूर है कि एक 1-1 ड्रॉ फिर से आपको दिखाई दे सकता है, बट ओवरऑल जो मुझे नजर आ रहा है यहाँ पे आरबी लेप्जिग इस मैच में स्लाइट फेवरेट हो सकती है। बाकी मैं आगे बताऊंगा, उससे पहले दो मैं आपको मैच फैक्ट बताता हूँ जिससे थोड़ा आउटकम निकालना और ज़्यादा ईजी होगा। नंबर वन मैच फैक्ट है Freiburg haven't kept a clean sheet in last five matches, यानी कि जो पिछले पांच मैचेस फ्राइबर्ग ने खेले हैं उसमें चार बुंदेसलीगा के मैचेस हैं और एक शायद कप मैच है। उन पांच के पांच मैचेस में फ्राइबर्ग ने क्लीन शीट नहीं रखी है। तो ये जो फैक्ट है फ्राइबर्ग के अगेंस्ट जा रहा है, कहीं ना कहीं ये लेप्जिग को फेवर कर रहा है, लेप्जिग इनके अगेंस्ट स्कोर कर सकती है। दूसरा फैक्ट है Leipzig haven't lost to Freiburg in their last five matches. Leipzig अपने पिछले पांच में एक भी मैच फ्राइबर्ग के अगेंस्ट नहीं आ रहा है, उसमें उन्होंने तीन ड्रॉस करे हैं और दो उनकी विक्ट्रीज हैं। तो जो लेप्जिग का रिसेंट रिजल्ट है, रिसेंट फॉर्म है फ्राइबर्ग के अगेंस्ट, वो भी बहुत ज़्यादा अच्छी है। वैसे तो ये दोनों टीम्स इवनली मैच्ड है, फिर भी जो लेप्जिग है ना, इनकी थोड़ी बहुत स्क्वाड क्वालिटी बेटर है एज कंपेयर टू फ्राइबर्ग, और मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पे स्लाइट फेवरेट हो सकती है। ऑल्दो अभी इनका क्या है ना, लास्ट चांस है इनके पास एक सिल्वर वेयर जीतने का, क्योंकि आपने देखा होगा बुंदेसलीगा पहले इनके हाथ से निकल गई थी और ये यूरोपा लीग में भी फेवरेट्स बताए जा रहे थे, चांसेस काफी थे इनके जीतने के, बट ये सेमीफाइनल में वहां भी बाहर हो गए। अब इनके पास फाइनली एक ट्रॉफी जीतने का चांस है जो कि होगी डीएफबी कप, और जो इनके अटैकर्स है ना वो लोग बहुत अच्छी फॉर्म में भी है, इस वजह से मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पे स्लाइट फेवरेट लेप्जिग होगी, बट फ्राइबर्ग इनको पूरी तरह से हराने में केपेबल है, आप इनको अंडर एस्टिमेट मत करना। लेकिन अभी के लिए स्मॉल लीग में हम लेप्जिग को ही फेवर करके अपनी टीम बनाएंगे। और मैं आपको बता दूं, लेप्जिग लास्ट तीन डीएफबी पोकल सीजन के दो बार फाइनल में ऑलरेडी पहुंच चुकी है, लेकिन दोनों बार वो हारी है। एक बार बायर्न से हारी थी और जो लास्ट हुआ था उसमें डॉर्टमंड से हारी थी। तो फाइनली ये जो ट्रॉफी ड्रॉट है अपना, उसको एंड करना चाहेंगे। तो अभी प्रोबेबल लाइनअप पे हम आते हैं। उससे पहले एक चीज़ कहना चाहूँगा, इस मैच की फाइनल स्मॉल लीग टीम और सभी फुटबॉल मैचेस हम Telegram Channel में कवर करते हैं, उसका लिंक या तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा या आपको मिलेगा टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से ज्वाइन कर सकते हैं। 4400 के आसपास सबसे वाला चैनल आपको मिल जाएगा। अब हम आते हैं प्रोबेबल लाइनअप पे। पहले जो मेरे अकॉर्डिंग फेवरेट्स या स्लाइट फेवरेट हो सकती है लेप्जिग, उनकी बात करते हैं। तो मेरे अकॉर्डिंग ये फेवरेट या स्लाइट फेवरेट होंगे। मैं इनके थोड़े ज़्यादा प्लेयर पिक करूंगा स्मॉल लीग में, यानी कि सिक्स या सेवन प्लेयर में इनके पिक करूंगा और अपोनेंट के पिक करूंगा फोर या ज़्यादा से ज़्यादा फाइव प्लेयर्स। तो लेप्जिग की इलेवन देखते हैं। पीटर गुलाशी इनके गोलकीपर होंगे, three in the back Simakan, Willi Orban और ग्वार्डियोल इनके तीन सेंटर बैक हैं। इसके अलावा जो इनके राइट विंग बैक है हेनरिक्स, ये चार बंदे आपको मिलेंगे फैंटेसी प्लेटफॉर्म में डिफेंस सेक्शन में। तो अगर किसी एक टीम को क्लीन शीट के लिए बैक करना होगा मैं लेप्जिग को करूंगा, बिकॉज थोड़ा बहुत ये डिफेंसिव वाइज ज़्यादा मुझे स्ट्रॉन्ग लगते हैं as compare to Freiburg, but कहीं ना कहीं मुझे लग रहा ना दोनों टीम्स स्कोर कर सकती है, लेकिन स्टिल अभी के लिए हम फेवरेट्स लेप्जिग को करके चल रहे हैं, तो मैं इनके थोड़े ज़्यादा डिफेंडर पिक करूंगा। मैं आपको सजेस्ट करूंगा इन चार में आप मिनिमम तीन डिफेंडर तो इनके श्योरली पिक कर लीजिए, आप चाहे तो चार के चार भी पिक कर सकते हैं, बट मैं अभी के लिए तीन ही डिफेंडर के साथ जा रहा हूँ और मैं यहाँ पे एक एक्स्ट्रा अटैकर ले जाऊँगा इस मैच में। तो अभी इनके डिफेंस से मेरी टॉप थ्री चॉइस रहेंगे ग्वार्डियोल, हेनरिक्स एंड विली ऑर्बन। किसी एक को ड्रॉप करना होगा मैं सीमा खान को करूंगा। ग्वार्डियोल डिफेंसिव वाइज इस टीम के बेस्ट प्लेयर हैं, बहुत ज़्यादा टैकल्स इंटरसेप्शन ये करते हैं, हेडर वाइज भी ठीक ठाक हैं और ये चेल्सी से भी लिंक है, मे बी आपको नेक्स्ट सीजन चेल्सी में दिखाई दे।
हेनरिक्स जिस पोजीशन में खेल रहे हैं वहां से गोल असिस्ट कर सकते हैं एज अ विंग बैक और ठीक ठाक डिफेंसिव वर्क भी करते हैं, क्लीन शीट होने में उसके पॉइंट भी दे देंगे। थर्ड में ऑर्बन के साथ इसलिए जा रहा हूँ, ऑल्दो ऑर्बन के डिफेंसिव नंबर बहुत ज़्यादा सॉलिड नहीं रहते, लेकिन ये प्लेयर ना हेडिंग एबिलिटी में बहुत ज़्यादा सॉलिड है, कभी भी हेडेड गोल लगा सकता है, तो इस वजह से मैं ऑर्बन को सीमा खान से ऊपर प्रीफर कर रहा हूँ। बाकी आप चाहे ऑर्बन के प्लेस में सीमा खान के साथ जा सकते हैं। सीमा खान थोड़ा बहुत डिफेंसिव वाइज ज़्यादा अच्छा है as compare to Orban, but Orban ज़्यादा सीनियर प्लेयर है, बड़े मैच में अच्छा कर सकता है, हेडर्स में अच्छा है, कैप्टन भी है क्लब का, तो मैं अभी के लिए इनके साथ जा रहा हूँ। तो ये मेरी टॉप थ्री चॉइस है, बाकी आपको चार पिक करने हैं, आप चौथा भी इंक्लूड कर सकते हैं। Angelino left wing back position में खेलेंगे, one of the best wing backs में काउंट होगा पूरी लीग में। ये बंदा इस पोजीशन से कभी भी गोल असिस्ट कर सकता है, फ्री किक वगैरह भी लेता है और डिफेंसिव वर्क भी करता है। ऑल्दो अगर ये डिफेंस सेक्शन में लिस्टेड होता कैप्टन वाइस कैप्टनसी के लिए भी हम देखते हैं, क्योंकि वहाँ मिडफील्ड सेक्शन में लिस्टेड होकर इनका क्लीन शीट पोटेंशियल जरूर कम हो जाता है, बट स्टिल मैं अभी के लिए एंजेलिनो के साथ जा रहा हूँ। मिडफील्ड में मुझे बहुत अच्छा ऑप्शन मिल रहा है एंजेलिनो, तो एंजेलिनो मेरे अकॉर्डिंग मस्ट पिक है। मैं अभी फॉसबर्ग को भी पिक करके चल रहा हूँ, ऑल्दो फॉसबर्ग मोस्टली मैच में जल्दी सब्सिट्यूट होते हैं, लेकिन फॉसबर्ग ना इस टीम के मेन चॉइस पेनल्टी टेकर है, क्योंकि लास्ट मैच में भी फोसबर्ग ने पेनल्टी ली थी जबकि अंकुंकू सिल्वा फील्ड में थे। ऑल्दो इस सीजन आई थिंक चार पेनल्टी फोसबर्ग ने ली है, दो दो तीन तीन एंड्रे सिल्वा और अंकुंकू ने भी ली है, लेकिन जब ये तीनों एक साथ फील्ड में होते हैं तब फोसबर्ग ही लेता है, तो इस वजह से फोसबर्ग इंपॉर्टेंट है। विदाउट गोल असिस्ट भी डिसेंट है, छह गोल दो असिस्ट किया है, तो अभी के लिए मैं फोसबर्ग के साथ भी जा रहा हूँ। लाइमर काम्पल दोनों प्लेयर अच्छे हैं, डिफेंसिव मिडफील्ड में खेलेंगे। काम्पल थोड़ा प्रॉपर डीएमएफ है, जबकि लाइमर थोड़ा बॉक्स टू बॉक्स रन बना के गोल असिस्ट का भी देखता है, बट अभी मैं अनफॉर्चुनेटली दोनों को पिक नहीं कर पाऊंगा क्योंकि मैं ज़्यादा अटैकिंग प्लेयर्स पे फोकस कर रहा हूँ। बट ये दोनों में खासतौर पे लाइमर एक डिसेंट ऑप्शन आपके लिए हो सकता है। मे बी आप एज्यूम कर रहे हैं कोई अटैकर फ्लॉप जाएगा जैसे एंड्रे सिल्वा जैसा, आप उनको हटा के लाइमर को एक अपनी टीम में कंसिडर जरूर कर सकते हैं, बट फिलहाल के लिए मैं दोनों को पिक नहीं कर रहा हूँ। एंड्रे सिल्वा अभी के लिए मैं पिक करके चल रहा हूँ, ऑल्दो ये सीजन बहुत ज़्यादा गोल्स भी नहीं मारे, स्टिल ग्यारह गोल तीन असिस्ट मारे हैं, अच्छा स्ट्राइकर है, पोर्टुगीज नेशनल टीम में भी खेलता है, हाफ चांस को कन्वर्ट कर सकता है, तो मैं अभी के लिए एंड्रे सिल्वा के साथ भी जा रहा हूँ। अब एनकुंकू के बारे में जो नहीं जानता बता दूं, इस बंदे ने बीस गोल तेरह असिस्ट किए, बेस्ट प्लेयर था पूरे लेप्जिग का ही नहीं पूरे बुंदेसलीगा का। अभी अभी इनको प्लेयर ऑफ द सीजन का अवार्ड मिला है बुंदेसलीगा में, तो आप समझ लीजिए ये अवार्ड इतना इजीली नहीं मिलता, पूरे सीजन में लगातार कंसिस्टेंटली परफॉर्मेंस करना पड़ता है जो एनकुंकू ने किया है। तो एनकुंकू जिस तरह की फॉर्म में आई थिंक मस्ट पिक तो रहेंगे, डिफॉल्ट कैप्टनसी ऑप्शन भी बन जाएंगे इस मैच में, क्योंकि ये पूरे सीजन रेड हॉट फॉर्म में चले हैं। तो ये आरबी लेप्जिग की प्रोबेबल इलेवन थी, लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। और ये इनके सीजन के स्टेट हैं, मैंने ये बुंदेसलीगा के स्टेट लिखे क्योंकि डीएफबी पोकल के स्टेट लिखने का कुछ फ़ायदा था नहीं, वो थोड़े मिसलीडिंग हो जाते। अपोनेंट की बात करने से पहले फिर रिमाइंड दिला दूं, इस मैच की फाइनल स्मॉल लीग टीम और सभी फुटबॉल मैचेस हम Telegram Channel में कवर करते हैं, उसका लिंक या तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा या आपको मिलेगा टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से ज्वाइन कर सकते हैं। 43 या 4400 के आसपास सबसे वाला चैनल आपको मिल जाएगा। अब हम बात करते हैं फ्राइबर्ग की। शाडे डाउटफुल है इस मैच में, इनकी इलेवन देखते हैं। फ्लेकन इनके गोलकीपर इंपॉर्टेंट होंगे। वैसे तो गोलकीपर जो है लेप्जिग के गुलाशी, वो भी अच्छे सेव्स कर सकते हैं, बट मैं अभी के लिए फ्लेकन के साथ जा रहा हूँ बिकॉज मैं एज्यूम कर रहा हूँ फेवरेट्स यहाँ पे लेप्जिग है वो ज़्यादा अटैक करेगी, तो मैं अभी के लिए फ्लेकन के साथ जा रहा हूँ। चार इनके डिफेंडर है कुबलर, लिनहट, श्लॉटरबैक और गंटर। अब इनके डिफेंस में भी कुछ अच्छे दो तीन प्लेयर्स हैं। अब मैं आपको एक चीज़ बता दूं, थोड़ा कंफ्यूजिंग मत करना, दो श्लॉटरबैक हैं, दोनों ब्रदर्स हैं, एक है निको स्लॉटरबैक, एक है केविन स्लॉटरबैक। ये जो प्लेयर है ना जो स्टार्ट करेगा वो है एन स्लॉटरबैक यानी कि निको स्लॉटरबैक, और ये इस टीम का बेस्ट डिफेंडर है। और एक चीज़ और, जो ये स्लॉटरबैक है ना, ये इसका लास्ट मैच है फ्राइबर्ग के लिए, बिकॉज ये नेक्स्ट सीजन ऑलरेडी साइन कर चुका है बोरुसिया डॉर्टमुंड से, तो एक बड़े क्लब डॉर्टमुंड में जा रहा है। फाइनल मैच है, डिफेंसिव वाइज ये बंदा बहुत सॉलिड है, हेडिंग एबिलिटी बहुत अच्छी है, चार हेडेड गोल मार चुका है और अब तो ये जर्मन नेशनल टीम में भी ब्रेक इन कर चुका है। बट अभी के लिए मैक्सिमम डिफेंडर मैं लेप्जिग के पिक कर रहा हूँ। यहाँ पे दो तीन अच्छे ऑप्शन जरूर है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली मेरे को एक दो मिस करने पड़ेंगे, मैं एक या ज़्यादा से ज़्यादा हो सके तो दो ही पिक कर पाऊंगा। तो फिलहाल इनके डिफेंस में मेरी नंबर वन चॉइस रहेंगे क्रिस्टोफर गंटर। ये बंदा डिफेंसिव वाइज तो अच्छा है ही। मैं आपको इनके बुंदेसलीगा के स्टेट दिखाऊँ तो दो गोल और नौ असिस्ट है, एक फुल बैक होते हुए नौ असिस्ट किए हैं, तो बहुत क्वालिटी है। तो मैं अभी के लिए गंटर के साथ ही जा रहा हूँ और ये मुझे सिर्फ 8.5 में भी मिल रहा है, जबकि स्लॉटर बैक का प्राइस है 9। तो अभी के लिए मैं गंटर के साथ गया हूँ। बाकी आई थिंक अगर मेरे को एक से ज़्यादा चूज करने में शायद स्लॉटर बैक को भी इंक्लूड कर लूँ, क्योंकि इनके डिफेंसिव नंबर बहुत इंप्रेसिव है और चार गोल भी स्कोर कर चुका है। इनका क्रेडिट नाइन है, जो एन यानी कि निको स्लॉटर बैक है। कुबलर के भी डिफेंसिव नंबर ठीक ठाक है, बट सबको लेना पॉसिबल नहीं है। तो अगर मेरे को एक चूज़ करना है मैं गंटर, अगर मेरे को एक से ज़्यादा चूज़ करना है मैं स्लॉटर बैक को भी इंक्लूड कर लूँगा। मिडफील्ड में अगस्तियन और हॉफलर खेलेंगे। यहाँ पे मेरी चॉइस रहेंगे हॉफलर, 8.5 में मिल रहे हैं और डिफेंसिव वाइज बहुत इंप्रेसिव नंबर्स हैं, ठीक ठाक बॉक्स टू बॉक्स आके कभी कभी गोल असिस्ट भी कर सकते हैं, दो गोल और चार असिस्ट हैं। तो मैं अभी के लिए हॉफलर के साथ गया हूँ। प्लेयर अगस्टिन भी अच्छा है, बट अभी मैं ज़्यादा अटैकिंग प्लेयर से फोकस कर रहा हूँ, तो एक ही डीएमएफ ले जा रहा हूँ, वो मेरा हॉफलर रहेगा। जियोंग सिलेक्शन बहुत आई है लेकिन कुछ ज़्यादा खास किया नहीं है, पाँच गोल एक असिस्ट जरूर है, दो असिस्ट सॉरी, बट अगर गोल असिस्ट नहीं आया ज़्यादा पॉइंट नहीं देगा, तो मैं अभी के लिए इग्नोर कर रहा हूँ। सेम गोज विद सलाई, सलाई प्लेयर अच्छा है, जो हंगरी की नेशनल टीम है ना वहाँ का बेस्ट प्लेयर माना जाता है अटैकिंग वाइज, बट यहाँ पे क्या है कभी कभी जल्दी सब्सिट्यूट हो जाता है। चार गोल चार असिस्ट जरूर है और दूसरा भी क्रेडिट प्रॉब्लम भी होती है, इस वजह से भी मैं पिक नहीं कर पाया। मैं पिक करके गया हूँ विंसेंटे ग्रीफो के साथ, जो मेरे अकॉर्डिंग इस टीम का बेस्ट प्लेयर है। नौ गोल मारे लीग में, टॉप स्कोरर है, सात असिस्ट है और ये इस टीम का मेन चॉइस पेनल्टी टेकर भी है। Most of the corner kick, free kick भी सब ग्रीफो लेता है, तो ग्रीफो मेरे अकॉर्डिंग हंड्रेड परसेंट मस्ट पिक रहेंगे। अगर आप ड्रॉ के लिए जा रहे हैं या आप ग्रैंड लीग में फ्राइबर्ग को फेवर करके टीम बना रहे हैं, आप ग्रीफो को कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं। एक और स्ट्राइकर है होलर नाम का, उनके भी सात गोल दो असिस्ट है, अच्छा स्ट्राइकर है, फिनिशिंग वगैरह तो अच्छी करता है, बट अभी मैं इनको भी एडजस्ट नहीं कर पाया ड्यू टू क्रेडिट प्रॉब्लम, मेरे पास हाफ क्रेडिट कम पड़ रहा था, इस वजह से मैं हॉफलर जो इनका डिफेंसिव मिडफील्डर है उनके साथ गया हूँ। बट अगर आपके पास क्रेडिट प्रॉब्लम नहीं होती, आप मे बी हॉफलर के प्लेस में होलर के साथ जा सकते हैं, या वहाँ से आप एक डिफेंडर कट करके हॉलर को पिक कर सकते हैं, बट मैं अभी के लिए पिक करके नहीं गया हूँ क्योंकि मेरे अकॉर्डिंग फेवरेट होगी लेप्जिग, तो मैं ज़्यादा प्लेयर वहीं के पिक कर रहा हूँ। तो ये फ्राइबर्ग की प्रोबेबल इलेवन थी, लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। फिलहाल ये फ्राइबर्ग के मैंने बुंदेसलीगा के स्टेट लिखे हैं। बात करें इस मैच की प्रिडिक्शन की, तो फिलहाल के लिए मैं बैक कर रहा हूँ आरबी लेप्जिग को। तो जो मेरी प्रिडिक्शन होगी एक टू वन लेप्जिग विक्ट्री के साथ में जा रहा हूँ, या दूसरी मेरी एक वन वन ड्रॉ के साथ, आई थिंक ये एक्स्ट्रा टाइम के बाद पेनाल्टीज में जा सकता है, बट मेरे अकॉर्डिंग स्लाइट फेवरेट इस मैच में लेप्जिग हो सकती है। अगर आप ग्रैंड लीग खेल रहे हैं श्योरली आप कुछ कॉम्बिनेशन फ्राइबर्ग विक्ट्री जैसे two one Freiburg, one nil Freiburg, ऐसे वाले कॉम्बिनेशन जरूर ले जा सकते हैं। तो फिलहाल ये मेरी डेमो रफ टीम है। गोलकीपर अभी के लिए मैंने फ्राइबर्ग के लिए हैं, तीन डिफेंडर मैंने लेप्जिग के लिए ग्वार्डियोल है, विली ऑर्बन है और हेनरिक्स हैं। अगर ऑर्बन इंजरी के स्केल भी था इनका, अगर ये फिट नहीं होते ना तो मे भी हो सकता है मैं ग्वार्डि नहीं सॉरी ऑर्बन नहीं ग्वार्डियोल की बात कर रहा हूँ, इंजरी का स्केयर था, अगर ये फिट नहीं होते, स्टार्ट नहीं करते, हो सकता है मैं ग्वार्डियोल के प्लेस में ना दूसरा फ्राइबर्ग डिफेंडर भी पिक कर लूँ गंटर के साथ, जो कि है श्लॉटरबैक, जिनका मैंने बताया लास्ट मैच हो सकता है, लेकिन वो बंदा डिफेंसिव वाइज और हेडिंग एबिलिटी वाइज बहुत ज़्यादा सॉलिड है। बट अगर ग्वार्डियोल खेले अभी के लिए मैं इनके ही तीनों डिफेंडर पिक करूंगा। यहाँ मैंने एक गंटर लिया जो मुझे 8.5 में मिलना है, मैंने विंसेंटे ग्रीफो लिए हैं, हॉफलर लिए हैं, यहाँ एंजेलिनो है, एमिल फॉल्सबर्ग है, क्रिस्टोफर एनकुंकू मेरे कैप्टन है, और मैंने आंड्रे सिल्वा को भी पिक किया है। फिलहाल एनकुंकू जिस तरह की फॉर्म में है ये सेफ कैप्टनसी ऑप्शन रहेंगे। वाइस कैप्टनसी में आपके पास अगर आप लेप्जिग बैक कर रहे हैं, आंड्रे सिल्वा का अच्छा ऑप्शन है, मे बी आप फॉसबर्ग या एंजेलिनो में किसी को दे सकते हैं। अगर आपको एक वन वन ड्रॉ लग रहा है, टू वन टाइप की विक्ट्री भी लग रही है, मे बी आप ग्रीफो को भी वाइस कैप्टनसी दे सकते हैं। तो फिलहाल ये मेरी डेमो रफ टीम थी। जो भी मेरी अपडेटेड फाइनल टीम होगी लाइनअप आने के बाद मैं Telegram Channel में पोस्ट करूंगा, उसका लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ज्वाइन कर लीजिए।